पेड़ की डाल पर बैठा पक्षी कभी टहनी टूटने से नहीं डरता, क्योंकि उसे टहनी पर नहीं बल्कि अपने पंखों पर भरोसा होता है। अपने साहस को हमेशा सूर्य की तरह उज्जवल रखें, पूरी दुनिया आपके पीछे रहेगी। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और masik rashifal सितंबर 2021 के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड Vrashchik rashi के लिए है और यह राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। September 2021 में चार ग्रह राशि बदलेंगे और उस राशि का इंपैक्ट भी इस राशिफल में हमने कैलकुलेट किया है, समाहित है। हर masik rashifal के विशेष एपिसोड में बहुत सारे सेक्टर्स पर हम विश्लेषण करते हैं। उसमें सबसे पहले आपकी इनकम और आपका इन्वेस्टमेंट, आपके परिवार का सुख, शिक्षा और संतान के बारे में, आपका स्वास्थ्य और शत्रुओं के बारे में, दाम्पत्य सुख, गृह सुख और साथ ही साथ उन लोगों के बारे में जिनके कोई प्रेम संबंध चल रहे हैं या जो रिलेशनशिप में है। और विशेष रूप से हम विश्लेषण करेंगे आपका जॉब, आपका बिजनेस, आपका कैरियर, आपका प्रोफेशन और अंत में बात करेंगे, विश्लेषण करेंगे इस माह के विशेष उपायों के बारे में जिसको अपना करके आप इस राशिफल को अपने लिए एक प्रकार से पॉजिटिव बना सकते हैं या जो नेगेटिविटी है उनसे राहत प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए अब आरंभ करते हैं Vrashchik rashi के लिए सितंबर 2021 का masik rashifal और सबसे पहले बात कर रहे हैं आपकी इनकम और आपके इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक का इनकम का, गेन का, प्रॉफिट का प्रश्न है, राशि से इलेवंथ हाउस से लाभ भाव से विचार किया जाता है। लाभ भाव का अधिपति बुध है जो कि उच्च राशि में है। शुक्र के साथ में विराजमान है, लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण हो रहा है। राहु उच्च राशि के हैं, राहु की दृष्टि है। साथ ही साथ मंगल 5 सितंबर को लाभ भाव में प्रवेश कर जाएंगे जो कि राशि के अधिपति है और फिर 17 सितंबर को सूर्य भी लाभ भाव में आ जाएंगे। बृहस्पति की दृष्टि इस समय अष्टम भाव पर या प्रोफेशन भाव पर और साथ से ट्वेल्थ हाउस पर है, लेकिन 14 सितंबर से बृहस्पति की शुभ दृष्टि भी लाभ भाव पर होगी। ऐसी स्थिति में सितंबर 2021 बहुत ज़्यादा बेटर है और बहुत कम बार ऐसा होता है कि इतने सारे ज़्यादा या इतने ज़्यादा ग्रहों का सपोर्ट एक भाव को मिलता है, एक राशि को मिलता है, वो स्थिति आपकी है। तो ऐसी स्थिति में कम मेहनत में ज़्यादा लाभ या कम मेहनत में ज़्यादा काम हो सकता है और जो भी काम आपके पेंडिंग है उन काम को आगे बढ़ाना चाहिए। यहाँ पर आपको सक्सेस यश मिलने के योग है। चाहे दूसरों को सपोर्ट करना हो तो भी आपका नेम फेम बढ़ सकता है। सही ढंग से किसी को सलाह देना वो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, आपका सर्कल बढ़ सकता है। ये सब कुछ आपके कामकाज के कारण हो सकता है, आपके प्रयासों से हो सकता है, क्योंकि कर्म का फल देने के लिए ही लाभ भाव स्थित होता है। तो आपकी राशि से टेंथ हाउस है वो है कर्म का और उससे ठीक अगला भाव है वो है लाभ का। तो लाभ में यश भी मिलता है, thank you भी मिलता है, एप्रिसिएशन भी मिलता है और मनी भी मिलती है। ये सब लाभ के हिस्से हैं। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर चाहे आप जॉब करते हैं तो भी आपके लिए कंफर्टेबल स्थिति है। जिन लोगों के पास जॉब नहीं है, जॉब मिल सकती है, वो अर्निंग पर्सन बन सकते हैं। और जिन लोगों को जॉब है और वो अपनी जॉब में कुछ चेंजेस चाहते हैं, उनके लिए ये स्थितियाँ बहुत बेटर है। जो गवर्नमेंट सेक्टर में उनके लिए भी स्थितियाँ बेटर है। और जिनको डेपुटेशन पे कहीं न कहीं ट्रांसफ़र चाहिए उनको 17 सितंबर के बाद में ट्राई करनी चाहिए। तो ऐसी स्थिति में मैक्सिमम लोग यहाँ पर इस माह में बहुत सक्सेसफुल रहेंगे, गेन पाएंगे या सुखी होंगे। सबसे पहली बात करें तो यहाँ पर जो लोग भी इंश्योरेंस में या ट्रेडिंग में या जो लोग ब्रोकरेज से संबंधित कामकाज करते हैं, स्टेशनरी से संबंधित कामकाज करते हैं, ड्रेस मटेरियल का या जो कपड़े की इंडस्ट्री से संबंधित, टेक्सटाइल इंडस्ट्री से रिलेटेड है, उनके लिए बहुत बेटर है। फैशन और कॉस्मेटिक्स से संबंधित कामकाज करने वाले भी 5 सितंबर तक लाभ में रहेंगे। उसके बावजूद भी उनका लाभ कम नहीं होगा, क्योंकि शुक्र अपनी खुद की राशि में चले जाएंगे और राशि से ट्वेल्थ हाउस में शुक्र को शुभ माना जाता है, बृहस्पति की दृष्टि में भी रहेंगे। राहु की दृष्टि लाभ भाव पर होने से IT sector में, सॉफ्टवेयर में या फिर सिगरेट, शराब, तंबाकू से संबंधित इंडस्ट्रीज वाले या उसका काम करने वाले, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करने वाले, एमएनसी में काम करने वाले, वो लोग भी यहाँ पर सपोर्ट पाएंगे। तो साथ ही 17 सितंबर से जो लोग भी गोल्ड का काम करते हैं, जो लोग अनाज का काम करते हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी का काम करते हैं, राजनीति के क्षेत्र में हैं, उन लोगों को भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट हासिल होने वाला है। और जो सेंसिटिव पोस्ट पर हैं या जो बड़ी पोस्ट पर है, उन लोगों को यहाँ पर नेम फेम ज़्यादा मिलेगा। आपके फैसले से बहुत ज़्यादा लोग एक प्रकार से राहत की सांस लेंगे, जो लोग भी ब्यूरोक्रेट्स हैं या जो लोग बहुत बड़ी पोस्ट पर हैं। तो राजनीतिक संदर्भ में भी सूर्य को देखा जाता है, तो राजनीति में भी बहुत स्थिरता आएगी, स्टेबिलिटी बढ़ेगी। 5 सितंबर के बाद में land and building, building material, construction, hotel, restaurant, खाने पीने की चीज़ें या वो लोग जो इलेक्ट्रिकल गुड्स या माइनिंग एंड हर्बल प्रोडक्ट का काम करते हैं, उन लोगों को भी ज़्यादा लाभ मिलेगा या ज़्यादा उनका वॉल्यूम बढ़ेगा, काम का ज़्यादा बढ़ने से उनका प्रॉफिट रेशियो बढ़ेगा। तो इस प्रकार से सितंबर 2021 में बहुत ज़्यादा सक्षम स्थितियां या शानदार स्थितियां डेवलपमेंट हो रही, डेवलप हो रही है, उसका फ़ायदा आप उठा सकते हैं। आइए अब बात करें इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट पर विचार किया जाता है। इस भाव का अधिपति बृहस्पति है जो केंद्र में विराजमान है, त्रिकोण का अधिपति होकर के इस सिचुएशन को राजयोग बोलते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप 14 सितंबर तक, जब तक बृहस्पति नीच राशि में नहीं जाते हैं वहां तक आप गोल्ड में, गोल्ड बॉन्ड में, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड में और या फिर आप जो कमोडिटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो केसर में, हल्दी में या दालों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इन्वेस्टमेंट करना भी आपके लिए फ़ायदेमंद स्थिति है, लेकिन इनकम वाली स्थितियां बहुत ज़्यादा बेटर है। तो ऐसी स्थिति में आप जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं 14 सितंबर तक सोच समझ कर इन्वेस्टमेंट करें और उसके बाद में बहुत ज़्यादा सेफ साइड में चले जाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आइए अब बात करें आपके पारिवारिक सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है और इस भाव का अधिपति शनि है जो राशि से थर्ड हाउस में विराजमान है और शनि की यह बहुत ज़्यादा शुभ स्थिति है।
तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर आपके परिवार में स्थितियाँ बहुत ज़्यादा बेटर ढंग से डेवलपमेंट होगी, या फिर ये बोल सकते हैं ज़मीन जायदाद का आपको सुख मिलेगा, अपने परिवार के सदस्यों का सहयोग मिलेगा और इससे कोई बड़े प्रोजेक्ट में, बड़े कामकाज में आप इन्वॉल्व होकर के भी दूसरों का सहयोग पाएंगे, या आपकी एक प्रकार से स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। परिवार का साथ होना एक बहुत बड़ी चीज़ मानी जाती है। तो यहाँ पर आपको सुख सुविधाएं भी मिलेगी, तो परिवार का भी साथ मिलेगा और साथ ही साथ बृहस्पति भी यहाँ पर आपको सपोर्ट देने की स्थिति में, पारिवारिक सुख में, तो आपको फाइनेंशियली सपोर्ट भी मिल सकता है और साथ ही साथ घर परिवार में भी आपको बहुत अच्छे ढंग से एडजस्टमेंट का माहौल मिलेगा। आपका खुद का स्ट्रेंथ या पावर ये आपकी बढ़ने लगेगी और आपको एहसास होगा कि लोग आपको आगे बढ़ा रहे हैं या आप आगे बढ़ रहे हैं तो लोग आपके साथ में हैं। आइए अब बात करें शिक्षा की और संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से पंचम भाव से इनका विश्लेषण किया जाता है। इस भाव का अधिपति बृहस्पति है। एक त्रिकोण का अधिपति होकर के केंद्र में विराजमान होना ये राजयोग की स्थिति है। 5 सितंबर को मंगल भी अगली राशि में प्रवेश कर जाएंगे लाभ भाव में और शिक्षा भाव पर दृष्टि रहेगी। शनि की तीसरी दृष्टि ऑलरेडी शिक्षा भाव पर है और बुध की दृष्टि भी शिक्षा भाव पर है। तो ऐसी स्थिति में लग्नेश, पराक्रमेश, लाभेश, इन सभी की दृष्टियां शिक्षा भाव पर होने से आपका कंसंट्रेशन, आपकी ग्रास्पिंग, आपका नॉलेज बहुत बढ़ेगा और आपका साथ देगा। बहुत बार ये होता है कि आदमी शिक्षित बहुत है, समझदार बहुत है, एग्जैक्ट टाइम पर उसको याद नहीं रहता या एग्जैक्ट टाइम पर वो समझा नहीं पाता, तो उसकी सारी विद्या, उसकी सारी नॉलेज वेस्ट हो जाती है। क्योंकि जो नॉलेज आपके साथ में नहीं है, आपकी बुद्धि में नहीं है, आप उसको रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, आप उसको डिस्कस नहीं कर सकते, तो आपकी वो नॉलेज बेकार है। तो ये स्थितियाँ यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुखद है। आपको आपकी नॉलेज का, ग्रास्पिंग का या आपकी विद्या का साथ आपको मिलेगा। सिचुएशन उन लोगों के लिए ज़्यादा बेटर भी है जो स्पोर्ट्स पर्सन है, क्योंकि यहाँ पर जो लोग भी एग्रीकल्चर से संबंधित, ये सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए बहुत बेहतर स्थिति होगी या वो बहुत अच्छे ढंग से डेवलप करेंगे, आगे बढ़ने के रास्ते उनको मिलेंगे। फाइनेंस के क्षेत्र में या कॉमर्स के स्टूडेंट्स हो सकते हैं, एमबीए इन फाइनेंस करने वाले स्टूडेंट्स हो सकते हैं, इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट्स हो सकते हैं, ग्रामर के या लिटरेचर के स्टूडेंट्स को यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से साथ मिलेगा या उनको नॉलेज या कंफर्टेबल स्थिति में वो आगे बढ़ेंगे। जो लोग भी मार्केटिंग की या फिर वो लोग जो इंश्योरेंस से संबंधित को स्टडी कर रहे हैं या जो टेलीकॉम सेक्टर से संबंधित स्टडीज़ कर रहे हैं, म्यूजिक से संबंधित कोई स्टडीज़ करने वाले मैथमेटिक्स के स्टूडेंट यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से राहत पाएंगे, क्योंकि बुध की सीधी दृष्टि शिक्षा भाव पर है। शनि की तीसरी दृष्टि टेक्निकल स्टूडेंट्स जो भी होंगे उनको साथ देंगे। तो ऐसी स्थिति में लगभग यहाँ पर सारी स्ट्रीम्स आ जाती है।
और उस सिचुएशन में आप लोग काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट देखेंगे, काफ़ी ज़्यादा काबिलियत अपने आप में पाएंगे और जो हुनरमंद है उनका हुनर और ज़्यादा अच्छे ढंग से डेवलप होगा। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति है, राहत की बात है कि सितंबर 2021 आपके लिए बहुत बेहतरीन है। लेकिन 14 सितंबर से आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि शिक्षा भाव का अधिपति ही नीच राशि में चले जाएंगे। लेकिन बाकी ग्रह लाभेश आपका साथ देंगे, राशि के अधिपति आपको सपोर्ट करेंगे। ये सारी सिचुएशंस आपके लिए ज्यों की त्यों बनी रहेगी। आइए अब बात करें संतान सुख की। तो संतान सुख के लिए भी यही स्थितियां जिम्मेदार है और संतान का कारक बृहस्पति होता है, संतान भाव का अधिपति बृहस्पति है। ऐसी स्थिति में 14 सितंबर तक तो स्थितियां बहुत बेहतरीन है, लेकिन मंगल की दृष्टि यहाँ पर रहेगी और शनि की दृष्टि पर यहाँ रहेगी, तो ऐसी स्थिति में कुछ रूखापन आपको संतान के साथ में, संतान के व्यवहार में देखने को मिलेगा। उससे जरूर आपको मैनेज करना पड़ेगा या आपको टैकल करना पड़ेगा। 14 सितंबर के बाद में संतान की चिंता आपको सताएगी या उनके साथ में आर्ग्यूमेंट बढ़ जाएंगे, सुख आपको कम मिलेगा, आपको उनका सपोर्ट या सहयोग ज़्यादा करना पड़ेगा और स्पेशली हो सकता है फाइनेंशियल सपोर्ट करना पड़े, क्योंकि बृहस्पति फाइनेंशियल लॉर्ड भी है, संतान का कारक तो है ही है। तो बृहस्पति धन और संपत्ति का अधिपति होने के साथ में, पारिवारिक सुख का अधिपति होने के साथ में नीच राशि में चले जाएंगे, तो यहाँ पर संतान के लिए आपको पैसा खर्च करना ज़्यादा पड़ेगा। हो सकता है नया एडमिशन हो, नया कोई कोर्स हो और या फिर उनको हॉस्टल भेजना हो, बाहर कोई और सिटी में या और कंट्री में जो पढ़ना चाहते हैं उनके लिए एक्सपेंसेस यों भी ज़्यादा ही होते हैं, तो वो ज़रूर आपको मैनेज करना पड़ेगा। आइए अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं की। राशि से सिक्स्थ हाउस से रोग भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। इस भाव का अधिपति मंगल है, राशि से टेंथ हाउस में विराजमान है। ये मंगल के लिए दिग्बली पोजीशन है। 5 सितंबर को मंगल अगली राशि में आता है, कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे, लाभ भाव में प्रवेश कर जाएंगे। राशि के अधिपति होकर के ये बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति होगी। तो ऐसी स्थिति में स्वास्थ्य में या शत्रुओं से आप बहुत ज़्यादा सुरक्षित भी रहेंगे या बहुत ज़्यादा सेफ स्थिति रहेगी आपकी। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि आप हर किसी से उलझते हुए घूमें या जहां पर भी आपको स्थिति दिखाई दे, हाथापाई करने की नौबत आ जाए तो आप उसमें इन्वॉल्व हो जाएं, वो आपके लिए कानूनी पचड़ों में फंसने की बात हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में इस चीज़ से संबंधित आपको सावधानी रखनी है, क्योंकि यहाँ पर 5 सितंबर से मंगल की दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर रहेगी और वो आपको सपोर्ट करेगी। तो ऐसी स्थिति में आपको सिर्फ और सिर्फ बृहस्पति नेगेटिव हो जाने से स्टमक, इंटेस्टाइन या गाल ब्लैडर स्टोन की प्रॉब्लम वाले जो मरीज होते हैं, डायबिटिक जो मरीज हैं या छोटे बच्चे जिनको पाचन क्रिया कमज़ोर है, इम्यूनल सिस्टम कमज़ोर है, उनके लिए बहुत ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत पड़ेगी। या डायबिटिक लोग अपना ज़्यादा ध्यान रखें, ज़्यादा केयर करें, ये ज़रूरी है। सितंबर 2021 आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, शुभ है, सेफ है।
आइए अब बात करते हैं आपके गृहस्थ सुख की, दाम्पत्य सुख की और साथ ही साथ उन लोगों की जिनके कोई प्रेम संबंध या गहरी मित्रता है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे दाम्पत्य सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विचार किया जाता है। सप्तम भाव का स्वामी ग्रह है शुक्र, राशि से इलेवंथ हाउस में शुभ स्थिति में है। 5 सितंबर को अपनी स्वयं की राशि में चले जाएंगे, राशि से ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे तो शुक्र स्वराशि में होने से शुभ होंगे। साथ ही साथ बृहस्पति भी 14 सितंबर से जब राशि से थर्ड हाउस में चले जाएंगे, सप्तम भाव पर शुभ दृष्टि होगी, उसका भी साथ आपको मिलेगा। लेकिन जहां पर राहु विराजमान है वो राहु शुभ स्थिति नहीं पैदा करता है सेवंथ हाउस में, तो ऐसी स्थिति में गलतफहमियां, मिसअंडरस्टैंडिंग या व्यर्थ में ही कोई तीसरा आकर के आप दोनों के रिलेशन को खराब करने की कोशिश कर सकता है जानबूझ करके। स्थिति वो नहीं होगी, लेकिन फिर भी जो ही कोई आपकी कंप्लेंट करेगा, आपकी बात करेगा, तो सामने वाले के दिमाग में कुछ न कुछ खराब विचार आ ही जाएंगे। वो चाहे वो टेम्परेरी हो, क्षणिक हो, लेकिन वो स्थिति का सामना आपको करना पड़ सकता है, वो ध्यान रखिएगा। तो इन सभी स्थितियों के कारण गृहस्थ सुख की स्थिति ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा कंफर्टेबल है। चाहे आप दाम्पत्य सुख की बात करें, आपसी आप कोरिलेशन की बात करें या इमोशंस की बात करें, यहाँ पर सब कुछ बहुत अच्छा है। सिर्फ एक राहु को साइड में कर दिया जाए तो तो राहु को साइड में करने के लिए क्या उपाय है वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर स्थितियाँ ज़्यादा सुखद है और जो लोग अविवाहित हैं उनके विवाह की बातें भी 14 सितंबर के बाद में चलने लगेंगी और जो विवाहित हैं उनके रिलेशन भी या उनका जो एक प्रकार से कोरिलेशन है, आपसी समझदारी है, वो और अच्छे ढंग से डेवलप होगी 14 सितंबर 2021 से। शुक्र बेहतरीन है, मंगल का साथ आपको 100% मिलने वाला लाभ भाव में आपकी राशि के अधिपति चले जाएंगे, उसका साथ आपको मिलेगा। शुक्र मजबूत होना ही अपने आप में गृहस्थ सुख की, दाम्पत्य सुख की शुभता देखी जाती है, क्योंकि शुक्र सुख का मालिक होता है। तो इन सभी कारणों से आपका दाम्पत्य सुख बहुत बेहतरीन रहने वाला है। और राहु के लिए आपको रोजाना राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए और हर शनिवार को काले तिल या फिर साबुत नारियल होता है जटा वाला, वो आपको कोई न कोई मंदिर में चढ़ाना चाहिए और या फिर अपने ऊपर से 11 बार क्लॉकवाइज घुमा करके उसको पानी में विसर्जित कर दें, ये भी एक उपाय है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनके कोई प्रेम प्रसंग है या जो गहरी मित्रता में। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। इस भाव का अधिपति बृहस्पति है। मंगल की दृष्टि वर्तमान समय में अर्थात 1 सितंबर को भी है और 5 सितंबर को मंगल जब राशि से इलेवंथ हाउस में चल जाएंगे तब भी रहेगी। शनि की तीसरी दृष्टि भी पंचम भाव पर है और पंचम भाव का स्वामी बृहस्पति 14 सितंबर को नीच राशि में चले जाएंगे। तो इन सभी ग्रह स्थितियों के कारण आपको जहां पर पंचम भाव की बात करेंगे बृहस्पति वो 14 सितंबर तक शुभ है। शुक्र की बात करेंगे, शुक्र सितंबर माह में पूरे माह तक आपके लिए शुभ है क्योंकि सप्तम भाव का अधिपति भी होगा और शुक्र यों भी फिफ्थ हाउस को देखता है।
सप्तम भाव में राहु है, वो राहु जरूर आपके साथ धोखा करवा सकता है या आप फ्रॉड के शिकार हो सकते हैं, गलतफहमी के शिकार हो सकते हैं। आपके बीच में कोई तीसरा आकर के आपकी फ्रेंडशिप को डिस्ट्रॉय कर सकता है या उसे ख़राब कर सकता है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर आपको उन फालतू लोगों से दूरी भी बनानी होगी और साथ ही साथ अपने बारे में कोई भी गलतफहमी हो तो उसके लिए बातचीत का रास्ता खुला रखना चाहिए। बातचीत का रास्ता जो ही बंद होता है कोई भी समस्या कभी नहीं सुलझ सकती है। लोग अनायास ही जो ही नाराज हो जाते हैं बातचीत बंद कर देते हैं, जो कि गलत है। हमेशा कितनी भी दुश्मनी हो जाए बातचीत का रास्ता खुला रखिए, वो ही आपकी समस्याओं का समाधान करेगा। तो यहाँ पर 67% सिचुएशन आपके पक्ष में, 33% के लिए आपको राहु को जिम्मेदार मानना पड़ेगा। उसके लिए आपको उपाय करने चाहिए, जो मैंने दाम्पत्य सुख के लिए बताए सेम उपाय आपको भी काम आएंगे। तो ऐसी स्थिति में 14 सितंबर तक सिचुएशन आपके लिए बहुत बेहतरीन है। उसके बाद में आपको अपना बचाव करना पड़ेगा और ऐसी स्थिति में अधिकार जमाने की बात छोड़ दीजिए, आपको धैर्य, संयम, सहनशीलता का परिचय देना पड़ेगा, तब आपकी फ्रेंडशिप बचेगी या तब आपका रिश्ता बचेगा। इसको जरा नोट कर लें या इसको अच्छे ढंग से समझ लें तो ज़्यादा बेटर है। आइए अब बात करें आपके जॉब की, प्रोफेशन की, कैरियर की या बिजनेस की। राशि से टेंथ हाउस से इसका विचार किया जाता है और राशि से टेंथ हाउस का स्वामी ग्रह है सूर्य, जो स्वराशि में है। मंगल राशि से टेंथ हाउस में विराजमान है, राशि के अधिपति होकर के, और ये दोनों ही सिचुएशन आपको मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, क्योंकि सूर्य और मंगल दोनों टेंथ हाउस में दिग्बली माने जाते हैं और यहाँ पर एक प्रकार से जिसको कुल दीपक योग बोलते हैं वो यहाँ पर बनाते हैं। 5 सितंबर को मंगल लाभ भाव में चले जाएंगे, सुखद स्थिति होगी। सूर्य 16 सितंबर तक यहीं रहेंगे, 17 सितंबर को अगली राशि में जाएंगे और बृहस्पति का शुभ दृष्टि 14 सितंबर तक आपको मिलती रहेगी। तो ये सारे संयोग आपके कैरियर के लिए बहुत ज़्यादा बेटर है या कंफर्टेबल है। इन सभी स्थितियों के कारण सबसे ज़्यादा जो लोग फोर्स में हैं, जो लोग गवर्नमेंट सेक्टर में हैं या वो लोग जो सिक्योरिटी से संबंधित कामकाज करते हैं, जो हमारी जो सीमाओं पर हमारे रक्षक खड़े हैं, उन लोगों के लिए ये माह काफ़ी ज़्यादा बेटर है, कंफर्टेबल है। और साथ ही साथ जो लोग गवर्नमेंट सर्विस में कोई एग्ज़ाम देने वाले हैं, चाहे वो एग्ज़ाम आप सिविल सर्विसेज से संबंधित देने वाले हैं, डिपार्टमेंट का कोई एग्ज़ाम हो सकता है या डिपार्टमेंट में आप ट्रांसफ़र चाहते हैं, डेपुटेशन पर कोई ट्रांसफ़र चाहते हैं, ये स्थितियां आपके लिए सुखद होने वाली है और उसका फ़ायदा आपको उठाना चाहिए। आप में से जो भी लोग बिजनेस करते हैं, जो लोग गोल्ड का बिजनेस करते हैं, अनाज का बिजनेस करते हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी का बिजनेस करते हैं, या वो लोग जो राजनीतिक क्षेत्र में, उनके लिए स्थितियाँ बहुत ज़्यादा सुखद है। साथ ही साथ लैंड और बिल्डिंग, बिल्डिंग मटेरियल या जो प्रॉपर्टी डीलर से संबंधित कामकाज करते हैं, जो जो कंस्ट्रक्शन के इंजीनियर हैं, कंस्ट्रक्शन के मजदूर हैं या कंस्ट्रक्शन में फैब्रिकेटर का काम करते हैं, उनके लिए बात कर सकते हैं, लेबर कॉन्ट्रैक्टर की बात कर सकते हैं।
माइनिंग एंड हर्बल प्रोडक्ट की बात कर सकते हैं, electrical goods, hotel and restaurant का काम करने वाले भी अब जाकर के बहुत अच्छे ढंग से डेवलपमेंट पाएंगे, आगे बढ़ने के उनको मौके मिलेंगे, रास्ते मिलेंगे। फाइनेंशियल सर्विसेज, फाइनेंस का काम करने वाले या फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करने वाले, कमीशन एंड ब्रोकरेज के साथ साथ में जो करेंसी का काम करते हैं या गिरवी का काम करते हैं, उन लोगों के लिए बहुत बेहतरीन है। तो एजुकेशन सेक्टर का काम, बेकरी, कन्फेक्शनरी या यूटेंसिल से संबंधित कामकाज करने वाले भी बेहतर ढंग से डेवलप करेंगे। इस स्थिति में बहुत ज़्यादा कैरियर को लेकर के शुभ स्थितियां हैं और आपकी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है। और जैसा मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि इनकम के मामले में ये स्थिति है इस मामले में कि आप मेहनत कम करेंगे और आपको फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा। सेम स्थिति आपके कैरियर में भी है, कामकाज में भी है। आपका वॉल्यूम बढ़ेगा, आपका सुख बढ़ेगा, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, आपका नेम फेम बढ़ेगा। तो ऐसी स्थिति में आपको जम करके काम करना चाहिए। हंड्रेड परसेंट अगर आपने मेहनत की है तो उससे ज़्यादा आपको फल मिलने वाला है। आइए अब बात करें सितंबर 2021 के उपायों के बारे में। आप Vrashchik rashi के लिए बृहस्पति 14 सितंबर को नीच राशि में चले जाएंगे और बृहस्पति आपके धन और संपत्ति के स्वामी हैं, तो शिक्षा और संतान भाव के स्वामी हैं, उसका भी उपाय आपको करने की आवश्यकता पड़ेगी। और सप्तम भाव में राहु एक प्रकार से गलतफहमियां करने का या फिर साजिश करने के साथ साथ में फ्रॉड या धोखाधड़ी की ओर भी इशारा करता है, इसलिए राहु का उपाय भी आपके लिए शुभ है। चाहे राहु उच्च राशि का, वो बिजनेस के लिए अच्छा है, वो आपके इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा माना जाएगा, साझेदारी का व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए अच्छा माना जाएगा, लेकिन मैरिड लाइफ के लिए या जिन लोगों की रिलेशनशिप चल रही है उनके लिए राहु शुभ नहीं माना जा सकता। तो ऐसी स्थितियों में बृहस्पति के लिए विष्णु की पूजा उपासना शुभ है। हर बृहस्पतिवार को पीली वस्तुओं का दान करना आपके लिए शुभ है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय या विष्णु सूक्त या फिर विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना आपके लिए शुभ रहेगा। राहु के लिए राम रक्षा स्तोत्र का पाठ और या फिर हर शनिवार को आपको तिल का दान, काले तिल का दान और या फिर जो जटा वाला नारियल होता है, जो आप लोग जब भी घर में पूजा पाठ होता है कलश पर स्थापित करते हैं, वो वाला नारियल, चाहे वो सूखा या गीला उससे संबंधित नहीं है, उस नारियल को क्लॉकवाइज ग्यारह बार अपने सिर कर सिर के ऊपर से घुमाना है और उसको पानी में विसर्जित करना है। कोई झील, तालाब, समुद्र या कोई नदी या कुआं, अगर ऐसा कोई भी अपने आसपास नज़र नहीं आता है तो एक पानी की बाल्टी भरिए, उसमें वो नारियल डाल सकते हैं राहु काल में सुबह नौ से साढ़े दस के बीच में। और जब भी वापस याद आए शाम को उस नारियल को निकाल करके कचरे में फेंक देना है और उस पानी को फ्लश में बहा देना है। ये प्रैक्टिकल ढंग से भी आप उपाय कर सकते हैं। ये जो राशिफल है आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधारित बना करके, आधार बना करके मैं बता रहा हूँ, लेकिन आपकी जन्म कुंडली में जो दशाएं चल रही है, जो योग हैं, जो ग्रह स्थितियां हैं, वो आपको वैसे ही रिजल्ट देती रहेगी या प्रभाव देती रहेगी। ये राशिफल उसमें कुछ या तो अच्छा कर सकता है या कुछ कम कर सकता है, यही सावधानी के तौर पर मैंने आपको बताया। इसका फायदा आप उठा सकते हैं। लेकिन जो लोग अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं या कोई दुविधा है उसका निवारण चाहते हैं, जो जिज्ञासा है उनका समाधान चाहते हैं, जो सपने देखें वो कैसे पूरे होंगे ये जानना चाहते हैं, तो उसके लिए अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण जरूरी है। तो स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करें, अपॉइंटमेंट फिक्स करें और फिर आप और मैं आपकी समस्याओं पर, आपकी जिज्ञासाओं पर, आपकी दुविधा पर, आपके सपनों पर बात करेंगे और ढूंढ करके निकालेंगे विशेष उपाय। 10 सितंबर को गणेश चतुर्थी का पर्व है और यहाँ से अगले 10 दिन तक अनंत चतुर्दशी तक गणपति महोत्सव रहता है। गणपति की पूजा उपासना, लोग गणपति को घर पर आमंत्रित करते हैं, स्थापित करते हैं, उनकी पूजा उपासना करते हैं, अपनी समस्याओं के समाधान के लिए उनसे प्रार्थना करते हैं या कामनाओं की पूर्ति के लिए प्रार्थना करते हैं। और हम भी इस समय काल में आपके लिए कवच का निर्माण करेंगे आपकी समस्याओं के समाधान के लिए या आपकी कामनाओं की पूर्ति के लिए। तो स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित कर सकते हैं, अपनी समस्याओं को बता करके या कामनाओं को बता करके उचित कवच के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और या फिर अपनी जन्म कुंडली की डिटेल दे करके अपनी जन्म कुंडली के द्वारा कौन सा कवच धारण करना चाहिए ये जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था September 2021 का masik rashifal आप Vrashchik rashi के लिए। इस राशिफल को यहीं समाप्त करते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, गणपति बप्पा आपकी रक्षा करे और सारे पितृदेव आपकी रक्षा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।